नहुस्का दोस्तों, डीडीरेट के एक और एक्षिन वीडियो में आप सभीका स्वागत है, मैं हुआ लोग तो आज जो वीडियो में देखने जा रहा हूँ और जिस वीडियो पर मरियाख करने जा रहा हूँ आज मैं आपको एक फैमली से मिलवाता हूँ जो के रिसेंटली जो है इंडिया से होके आए है और यात्रा कर के आए तो उनसे पूछते हैं कि यात्रा कैसी रही और कैसा एक्सक्राइब रहा और कितना उनको अच्छा लगा कितना मज़ा आया तो आए बात करते हूं तो फ्रे एको में शोड़ान नफ्यान अरो यहां कि एक।ो जो यह प्धिया है जै डिल्ए में भी आइपके तो अभी सबस्क्राइग ने घर देखने के हैं juice ज वह क्या सिमयर बहुत बभण अच्छे इंसान और बहुत सबक में लाइक करते हैं करने वाले तो बश्रेक्स आप दरट से जैनले हो कि हम्हानी ओक नभर में करांची से हम यात्रा से निकले में निकले हैं है हम करांची से इंहों से निकले हैं जनवरी में तो इस आच फार ग्यालग काफ़ी ہے अच्छा पीछे मुझे वो ज्छाल की आवाज आ रही है तो मुझे लग रहा है कि पीछे ये कोई हिंदू बस्ती ही ही है और वहां पर ये मुमन जब कीर्टन होता है तो कीर्टन में ज्छाल बजा जाते हैं तो वो आवाज आ रही है तो मुझे लग रहा है कि शायद ये किस हिंदु बस्ती आसपस कोई हिंदु मंदिर और गार ऐसे ही, सबसा ही बातक्स है। पहुचे लोग बहुत अच्छे लोग इंडियन थारी जितने भी लोग में मिले बहुत उन्होंने हम से कॉपरेट किया बहुत अच्छे तरीके से मिले और बहुत इंजोई किया हमने अरीदवार में घंगा शनान किया हमारी जरम पत्नी भी बताएं कि थोड़ा से पूछते इनको कैसा लगाता हूं मुझे भी बहुत ही अच्छा लगा मेरा दो दिली दी हो रहा था कि मैं वापस आऊ थोड़े दिन और रहूं एंजोई करूं और मेरी बेटी भी थी हमारे साथ बेटी को भी अच्छा लगा है बस बहुत अच्छा अब दिल कर रहा हम आपस जाए हरी दॉयर थे मनसा देवी की हमनरे के महरा बहुत इंद अठ्म अच्छा मैं फिर हम गये हैं दमों में दमों की आतरा की दमों में भी बहुत बगवान जी महां के महाराज हैं बहुत अच्छी उन्होंने हमारे साथ राप्ते में रहे और हमें अब उनके धाम में रखा हरिदवार मेरे यहां से यहां से चार-पांच घंटे का रस्ता है बाइरोड बहुत अच्छी सड़क है हम तो बस सुब़ चलते हैं पांच बज चलते हैं सुब़ दस बजे साड़ेनों दस बजे पहुंचाते हैं अपना नहायद है जब हम नहाते हैं तो सारे पाप मुक्त हो जाते हैं बिसिकली वो एक रिचुल है और वो हम करते हैं बहुत उचा स्थान है मंसादेवी मंदिर वहीं पहाँ पास में थोड़ी दिरुप है तो हम वहाँ भी गय थे और उसके लावा में रिशिकेश इधर ये सब मैं देच चुका हूँ नीलकंट महादेव मंदिर ये सब मैं जा चुका हूँ ये मैं इंडिया के दर्शों के लिए बहुत अच्छी जगए हैं बहुत शानदार जगए हैं और हम लोगों के लिए सनातन धर्मियों के लिए हरद्वार का स्थान बहूत उचा होता है हरद्वार में कॉम्हमेला लगता है और वो बड़ा फेमस है वर्ल फेमस इस कॉम्हमेला है तो मुझे भी अपनी यादे ताजह होगा है इन लोग की बाते सुनकर इनकी तस्वीर देखकर बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हमारी तबासुन जो सेवा कर सकते थे धाम में खास हमारे लिए उन्होंने बंज़ रखे और बुलाए और लोग भी जो हमारी सेवा कर रहे थे बहुत अच्छा लगा तीन दिन हम आ रहे हैं धमों से पिर हम गए हैं जगनात जगनात यातरा पर जो आजकल हमारा व्लोग चल भी आप देखेंगे हमारे व्लोग पर भी लता रवी यूट्यूब चैनल है हमारा धार्मिक चैनल थे धार्मिक वीडियो बनाते हम तो सारी आपको बहुत अच्छा लगेगा दूसरी बात लिए कि फिर हम जब वहां से जगनात पूरी गए वहां जगनात पूरी के वाद फिर हम एक त्रवडी गए त्रवडी ये नद्धी हैं जो गंगा जमना सरसती का तीनों का वहाँ से हम पे हमने शनान बी किया अपनी पूजा अच्छा यह आगे अपनी बात बताएं तो यह मैं यह तीनों के बीच की दूरी बहुत ज़ादा है अगर आप जगनातपुरी के बात कर रहे हैं तो वो ओडिशा में है बहुत दूर है यहां से ओडिशा स्टेट है हमारा वहां पर है जगनातपुरी मैं अज तक गया नहीं ह तो जाने का मेरा बड़ा मन है बहुत जबरस्त मन है वहां पर जब भी बुला लें जय जगनात जब भी बुला लें तो वहां से फिर यह आए हैं जो त्रिवेडी कह रहे हैं तो यह संगम है प्रियागराज तो यह यूपी में पढ़ता है यह सेंटरल यूपी हो जाएगा Central के मतलब UP में पढ़ेगा बीच में और यहां भी मैं जा चुका हूँ संगम पे प्रयागराज भी जा चुका हूँ तो यह यहां पर है तो आप Odisha से फिर यहां पर आए और फिर इसके बाद दमो बता रहे थे वो MP में था तो MP से गए होंगे हरिद्वार भी UP में है तो वहां से गए होंगे फिर इसके बाद यह बता रहे हैं कि जी हम गोकुल है गोकुल यानि की UP में ही मतुरा मतुरा वरिदनवन वाला जो इलाका है यह पूरा इलाका है तो यह बहुत पास-पास नहीं है कई सौ किलोमेटर की दूरी पर हैं बहुत दूरू पर हैं बहुत पर रहें बात पर नहीं है और यह गोकुल है, यार यह हाँ मत्रह में, बिंदनवन अच्या दूसरी बात है कि हमें वहां के छो बिचारा हम लोग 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 बंदावन जाते थे गूमें तो लेड उजाते थे वहां का टाइमिंग ए साथ बजे सब बंद हो जाता है नो तो आम मारे लिए स्पेशल बिचारा वहां अपना खोल के रखा था हम 10-11 वहां क वहां के सारे धार्मिक खानेते हैं जिसमें आमने पालक पनीर और पनीर पनाठा चने चोले सबसे मेक्स बहुत ही आनन्दमाई सबस्वादिश सारा भोजन था और असली गीमें बनाते हैं सबसे बड़ी बात जिये के सब चीज है बेकल खालिस है और दूद और लसी की तुमा क्या बात बता हूं अब को में आप अगर एक जाएंगे समीर भाई भी तो उसकी तारीफ के वह गांगे रहें नहीं रहते हैं आप ड़्ूद लीडर किष्णर कि शोड़ास उनके भी हम पासपॉर्ट के लिए यकिन हैं कि आप ऐ nuestros शोड़ से परना करें में यहु जांधि हम ट opens शोर कंट ऑंग तरे लिए आप पासफर्ट बाने जाम आप खाल Bureau हुआ कि अपर अल्ला की तरफ से जो बनना है कि हम जो जहां में हमारा किस तरह किस तरह कोई उमीद नहीं थी वाग दोड़ उनकी थी हम तो जाते घूमते थे और फिरते और रहे ते में वह बचारे जो हैं कभी ठाने के चक्कल लगाना तब ही दर तो अब इस तरह चलते रहे और य जो देखेंगे हमारे चैनल के और से अब देख सकते हैं लेता रवी यूट्यूब चैनल यह बताए कि वहां बताते थे किसी को कि हम पाकिस्तान से आए तब उनका रियक्शन को बहुत बहुत खुश होते तो वह है रहान हो जाते हैं है अब पैंतालिस लोग कैसे आगया है मां रवाजी के देखिता है लुग पाकिस्तान से हैं हमने अर जगा सच बताया कि बहुत बादे आप लोग और पैंटालीस लोगों को देख देखे तो थे एक वहा थे ढ़ने हमेशा है तो खाने पीने में गुमने उसमें पूरे हो गए उप सब्सस्री कर साथ मैं अच्क है तो दो से तीन दिन कहीं रुकते तो बस खायर कि वही थी पूरे खिर टोड़ के लिए तो वहां जो आने ज़िए वह एग रहते थे शीम में पर चेंड कर लिए और वहां डाबों पर रुक के खाना प्रशाद जाने भी ठावे पर बहुत खाने गाते था हुआ तो इस तरह तीरत या तरह में बहुत आनंद महीरा हमने यकीन करें 20 दिन जैसा लगता है 20 साल हमने वहां गुजार दी है इतना हमको वहां सकून मिला है और उनके जरनी पूरी देखना चाहरे हैं तो वीडियो जो आपको मिलेंगी लता रवी यूट्यूब चैनल है उस पर आप जाके देखिएगा और आपको सारी जो है वीडियो मिल जाएंगी और उस पर जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा तो बाकी है कि मै किक किया को दनेवास सब्सक्राइब क्यों आभाई लाइक करते हैं प्संदे दैखी है अब आपकोсь कि आपको सबस्क्राइब करणी कर आप लिए है और लोग नीinta चाहिए सब्सक्राइब करें ताके आगे और जो है अची एची वीडियो बनाएं क्योंकि रवी भाई को दीदी को मैं देखता हूं यह हर इमेंट में जो है आते हैं और साथ-साथ मेहनत कर रहे हैं तो यह बड़ी बात है कि हमारे मेरे लिए खुद एक मतब जो है इंस्परेशन वाली बात है कि यह और ज्यादा एक्टिव रहते हैं और अच्छी बात है कभ मेरे भाई भी यह दिखाते हैं अच्छा लागता था हमें इनको देखके फिर हमने एक बात हमारा भी मन हुआ और इस तरफ हमें मगवान की किरपा हुई कि हम इस तरफ लग गए और अब यह हमें हमारे जीवन में जीजे नहीं वीडियो बनाते हैं अजीब सा लगता है घर हम कहते हैं कि दुनिया काम है कहना और जो हम कर रहे हैं वो पर्भू को पता है इश्वर को पता है लोगों काम है कहना इससे हमें कुछ नहीं है हमने अपना जीवन को जाना है हमने जाना है तो अपने सफर पर निगलना है अपने सफर का में खुद हिसाब देना है तो हम प्रफिश्राइब भी आप लोग इतने जिन्दा दिल है कि मुझे लग रहा है कि यार मुझे अगर पता होता ना तो मैं तो हरिद्वार आजाता आप लोगों से मिलने तो अगली बार अगर समीर भाई भी आएं तो भाही मैं भी समीर भाई के वीडियो देखता हूं और इनक कि बार जब भी आएं इंडिया तो प्लीज अगर मुझे एक बार इंफॉर्मिशन मिल जाए कहीं से ऑन्लाइन ही बोल दीजिए कहीं पर कुछ कर दीजिए मेरे कहीं कमेंट में आके कर दीजिए कि भाई हम लोग आ रहे हैं तो मैं जरूर मिलना चाहूंगा आप लोगों से भाविकुम मेला लगता है या फिर जो इंदौर का इलाका है इंदौर कहा रहा हूँ जो मत्रदेश के इलाके हैं जैसे दमू है इधर ख्षिप्रा नदी है उज्जैन है ये सब काशिविश्वनात हैं इधर यूपी में बहुत बड़े बड़े ये नाम है और ये हम लोग के लिए बड़े माइने रखते हैं तो जाहिर सी बात है कि अगर अगली बार आप लोग आएं तो प्लीज कहीं से मुझे इंफॉर्मेशन दे दें मेरा बड़ा मन करेगा आप लोगों से मिलने का समीर भाई हो लता जी हो या रवी जी हो और बिलकुल सही का आपने कि भाई लोगों का काम है कहना हमारा काम है करना लोगों के कहे पर झाएंगे तो कुछ नहीं होने वाला मैं सब को यहीं सला दूंगा कि जो लाइन इन्हों ने बोली है ना लोग जो महँं करें कहते रहें आपको जो अच्छा लग रहा है वो ज़रूर करिए ओर जिससे बोग भी सकते हैं उसी पूरी पसर जाती है जैसे ट्रेंट की जो स्लीपर बर्त होता है आप सो सकते हैं वहाँ पर और सब कुछ सारी सुविधाएं हैं और रही बात इनों धाबे के खाने बड़े जबरदस होता है भाई साब मैं अगर सफर पर निकलता हूं तो मैं भी जैसे यहां जब मैं गया था तो जोदपुर से हम जा रहे थे ओसियां में वह हैं संडिउंस हैं तो वहां जा रहे थे तो रास्ते में भूक लगी तो एक चोटा सा धाबा बिलकुल एकदम विरान सडक पर एकदम चोटा सा धाबा और उन भाई साब ने वहीं पर सबजियां पहले सब यारा नहीं तो मैं आप लोगों को बताता है ये आठ साथ-ाठ साल पुरानी बात हो गई जबर्दस खाना था तो बड़ा मज़ा आता है तो बड़ा मज़ा आया वीडियो देखे तो आप लोग भी देखे भई और जल्दे मिलता हूं नए वीडियो को साथ नमस्कार झाल झाल